omshanti. आज हम 30 सितंबर की ईश्वर वरदान में आ पहुँचे हैं। परमात्मा चाहते हैं कि चाहे कैसा भी व्यक्ति हो, कुछ भी करे आपके साथ में, लेकिन आपके अंदर उनके प्रति शुभ कल्याण की भावना हो। ये एक तरीका है कि हम किसी के प्याले में इतना जहर ना डाल दें कि वो व्यक्ति उस जहर में डूब करके हमें ही वो जहर पिलाने आ जाए। कहने का अर्थ यह है कि आप किसी के बारे में इतना बुरा ना सोचें कि वो इतना भर जाए आपके प्रति घृणा नफरत से कि वो आपको ही आकर के घृणा नफरत सारी निकाल दे, कुछ ऐसा करके। तो इसलिए परमात्मा कहते हैं जैसी एनर्जी भेजोगे वैसी एनर्जी वापस आएगी। जो सोचोगे किसके बारे में वो भी आपके बारे में वैसे सोच रहा होगा। तो सर्व प्रति शुभ कल्याण की भावना रख परिवर्तन करने वाले बेहद सेवाधारी भवा। अपने आप को परिवर्तन करना, उनको परिवर्तन करने की जरूरत नहीं है। उनके प्रति शुभ भावना रखनी है, शुभकामना रखनी है और हमें अपने आप को परिवर्तन करना है। कुछ लोग सोचते हैं कि हम उनको शुभ भावना देंगे, शुभकामना देंगे तो वो चेंज हो जाएंगे इंसान। लेकिन परमात्मा कहते हैं कि मैं किसी को तुम्हें चेंज करने के लिए शुभ भावना शुभकामना देने की बात नहीं कर रहा हूँ। तुम उनको शुभ भावना दो, शुभकामना दो और उसी से तुम चेंज हो जाओ। तुम्हारे अंदर <clears throat> नॉर्मल तरीके में अगर कोई अगर कुछ गड़बड़ करे, कुछ प्रॉब्लम करे आपको, तो आप क्या करते हो, आप घृणा निकालते हो, नफरत निकालते हो, ईर्ष्या होती है आपको, या आपको क्रोध आता है, या आपको बदले लेने की भावना होती है। वो, वो परिवर्तन कर दो शुभ भावना शुभकामना से। वो इंसान परिवर्तन हो ना हो, लेकिन आप परिवर्तन हो जाओ, आप स्टेबल हो जाओ, मन से शांत हो जाओ, खुश हो जाओ, रिलैक्स हो जाओ, शुभ भावना शुभकामना दे के। नहीं तो आप घृणा करते रहो, नफरत करते रहो, उनको गालियां देते रहो, उनको बुरा अपशब्द बोलते रहो और आप ही अनस्टेबल होगे, आप ही परिवर्तन नहीं हो पाओगे, तो उसका असर आपको पड़ेगा और आपके आने वाले फ्यूचर के डिसीजंस पे भी पड़ेगा। तो सर्वप्राप्ति <clears throat> शुभ कल्याण की भावना, सॉरी, सर्वप्रति शुभ कल्याण की भावना रख परिवर्तन करने वाले बेहद सेवाधारी भव। मेजॉरिटी बच्चे बाप दादा के आगे अपनी यह आश रखते हैं कि हमारा फलाना संबंधी बदल जाए, कि मेरा बेटा बदल जाए, मेरी बहन बदल जाए, मेरा पति बदल जाए। ये भगवान को करते रहते हैं अरदास एक टाइप की। घर वाले साथी बन जाएं, लेकिन सिर्फ उन आत्मा को अपना समझ ये आश रखते हो तो हद की दीवार के कारण आपकी शुभ कल्याण की भावना उन आत्माओं तक पहुंचती नहीं। कितनी बड़ी बात बोली है। घर वाले साथी बन जाएं, सही करें मुझे, मेरा खान पान में को चाहती हूँ कि मैं चाहता हूँ मेरा लहसुन प्याज मेरा रुक जाए और मेरे बस जो मेरे घर वाले हैं वो भी वैसे बन जाएं तो फिर मैं कर पाऊँ, या मेरा नॉनवेज बंद हो जाए, घर में आने वाला खाना वाना जो पवित्र हो, लेकिन क्या करें, या ज्ञान में आ जाएं जितने भी हैं मेरे घर वाले सब ज्ञान में आ जाएं, ये शुभ आज शुभ भावना रखते हैं। लेकिन बाबा कहते हैं लेकिन सिर्फ उन आत्माओं को अपना समझ, ये शब्द इंपॉर्टेंट, अपना, ये मेरे हैं, यहाँ प्रॉब्लम आ जाती है। अपना समझ ये आश रखते हो तो हद की दीवार के कारण आपकी शुभ कल्याण की भावना उन आत्माओं तक पहुंचती नहीं है।
क्यों नहीं पहुँचती? बिकॉज़ कहीं ना कहीं हमारे अंदर मोह होता है, हमारे अंदर इच्छाएँ बहुत ज़्यादा होती हैं और हम उस मोह के कारण हम फंसे हुए रहते हैं कि ये ऐसे बन जाएँ तो मेरा जीवन सुधर जाए। मतलब कि हम अपने ही आगे दीवार लगाते जाते हैं कि मेरा आगे बढ़ने का कारण, ना बढ़ने का कारण ये लोग हैं। तो इसलिए परमात्मा कहते हैं, रखते हो तो हद की दीवार के कारण आपकी शुभ कल्याण की भावना <clears throat> उन आत्माओं तक पहुँचती नहीं है। इसका मतलब हद से हमें किसमें जाना है? बेहद में जाना है। हमें अपने परिवार के बारे में नहीं, सारा संसार ही हमारा परिवार है, सारे संसार की आत्माएँ ही परमात्मा के बच्चे हैं। चाहे फिर अपने को हिंदू बोले, मुस्लिम कहें, सिख कहें, ईसाई कहें, अमेरिकन कहें, बंगाली कहें, मद्रासी कहें, नेपाली कहें, कुछ भी कहें वो अपने आप को, वो देह भान की बातें कर रहे हैं, लेकिन अंदर बैठी हुई आत्मा परमात्मा का बच्चा है, तो हम भी परमात्मा के बच्चे हैं, तो वो सब के सब हमारे परिवार वाले हो गए। तो वो देह अभिमान में हैं, वो हम हमारे साथ में बुरा व्यवहार कर रहे हैं, लेकिन हम आत्माभिमान में आकर के उनके प्रति, सबके प्रति, एक के प्रति, दो के प्रति नहीं, अपने फैमिली के प्रति नहीं, क्योंकि अगर हम अपनी फैमिली के प्रति ही सोचते हैं तो हम दूसरों के हम दुश्मन बन जाते हैं जो हमारे साथ में कुछ गड़बड़ कर रहे हैं। लेकिन अगर हम सारे विश्व की आत्माओं को अगर हम शुभ भावना, शुभकामना देते हैं, शुभ कल्याण की भावना रखते हैं उनके प्रति, तो हम परमात्मा के साथ में मिलकर के कार्य कर रहे होते हैं, नहीं तो फिर हम अकेले पड़ जाते हैं। बेहद के सेवाधारी सर्व प्रति आत्मिक भाव व बेहद की आत्मिक दृष्टि। बेहद के सेवादारी, परमात्मा बेहद की सोच रखते हैं, हम उनके बच्चे हैं तो हमारी भी सोच बेहद की होनी चाहिए। हमारी हद की सोच नहीं चाहिए कि मेरा ही परिवार बच जाए, मेरे ही परिवार का ठीक हो जाए, बाकी सब लोग का कल्याण हो, नहीं। बेहद की आत्मा भाव व बेहद की आत्मिक दृष्टि भाई भाई के संबंध की वृत्ति से शुभ भावना रखते हैं तो उसका फल अवश्य प्राप्त होता है। यही मनसा सेवा की यथार्थ विधि है। परमात्मा कहते हैं brahmakumaris इसमें अगर तुम्हारे से धन की सेवा नहीं हो रही होती है तो मनसा सेवा करो, है ना। मनसा सेवा नहीं हो रही होती तो तन से सेवा करो, आओ सेंटर पे आओ, शरीर से सेवा करो। अगर धन से भी सेवा नहीं हो पाती है, तन से भी सेवा नहीं हो पाती है तो मन से करो। मन से आजू बाजू जो आपके परिवार वाले हैं, सिर्फ उनको नहीं, सोसाइटी वाले हैं, सोसाइटी वाले ही नहीं सिर्फ शहर वाले हैं, जिस भी शहर में आप रहते हो वो सारे शहर वाले लोग जो भी लोग हैं सबके प्रति हर दिन दुआ करो कि इनको परमात्मा का परिचय मिले, ये शांत हो जाएं, ये भी बिल्कुल पवित्र बन जाएं, तमो प्रधान से सतो प्रधान की तरफ चलना शुरू करें हर कोई। ये शुभ भाव शुभ कामना रखने से सारे विश्व का कल्याण होता है और हमारी भावना, हमारा चित्त जो होता है वो पवित्र होता है, हल्का होता है, जिस कारण से सबसे पहला फ़ायदा हमको होता है और हमारा योग भी ठीक रहता है। आप किसी के बच्चे के प्रति नफरत रख करके आप उससे मीठी बातें नहीं कर सकते हो।
आप किसी के बच्चे से नफरत करो और उससे अगर आप मीठी मीठी बातें करो, बोले कैसा इंसान है यहाँ, मेरे बच्चे से नफरत करता है, झगड़ा करता है और मेरे साथ के प्यार से बात करता है। सेम चीज़ परमपिता परमात्मा कैसे बच्चे हैं, आप और से नफरत रखो और परमात्मा से बात करो, मीठी मीठी बातें, योग लगाओ उनसे, बाबा मैं ये, बाबा बोलेंगे ये ढोंगी है। सिंपल सी चीज़ है, आप गलत काम कर रहे हो उसका मतलब परमात्मा से आप योग लाने की कोशिश कर रहे हो, कैसे लगेगा योग? सोचने वाली बात है। ये सब कुछ सिखाया जाता है brahmakumaris इसमें। omshanti इसके साथ।